अभी जो हम बात करेंगे हम बात करेंगे reporting module के बारे में कि हमारे पास किस तरह की reports हैं और वो किस किसम की information आपको provide करती है जो हमारा reporting करकर हमेद राते हैं तो सबसे पहले हमारे पास report है sale report तो यह हम एक time period के दौरान हम देख सकते हैं कि कितनी हमारी sale हुई है for example इस month में September के month में हमारी total कितनी sale हुई है वो यहाँ पर listed है ठीक है जी total count entries जो उनसी थी वो 13 हैं जिसके अंदर total जो members से आया है वो इतना revenue है जो total trainer sales है वो इतनी है और total फिर इतनी है so इसके अंदर अगर हम देखें हमारे पास है यहां पर फिर हम members के लिस्ट कर सकते हैं कि या अच्छा member की कौन-कौन से थी for example visitor के कितने कितने थे कि visitor का भी तो कुछ है अमने add नहीं किया तो इसना trainers का हम short list करके further drill down कर सकते हैं यहां हमारी sales कहां से generate हो रही है और क्या है और फिर अगर हम यहां पर search करना चाहें यहां पर अगर हम members पर जाते हैं तो यहां पर हमारे membership ID है for example मैं membership 8 को इदर search करता हूं तो मैं एक member का भी देख सकता हूं कि एक total time period के अंदर for example शुरू से जो मैं से अब तक इसने total इस user का कितना है तो यूजर हमने testing के लिए create किया था कुमारा picture पहले का कोई इतना ज़र data पड़ा नहीं हुआ तो वह हमें नजर नहीं आ रहा मगर यह है कि हमारे पास यह information जो sales related है किसी एक बंदी की जो sales हैं वो भी आप देख सकते हैं और यह जारी बात है यह सारी चीज़ें print भी हो सकती है ठीक है report की form में आप print करके आप देखना जाते हैं art form में आपको आदर देखने की तो आप उस चीज़ को ले जाके hard form में भी देख सेते हैं कि यह member का filter लगा के अमने की अदर सिरुफ members आ रहा है अगर यहां पर मैं all करके print करूँगा तो आप देखेंगे यहां पर हमारे पास यह 48 उसका भी आ गया ट्रेंडर उसका भी आ गया और वो सारा तो हमारे बाद यह बड़ा हमारा powerful एक वो report है sales की जो आपको exactly बताएगा कि क्या चल रहा है अब आपके gym में अब यह जैसे एक मंत के है दो मंत के है तीन मंत के है अब सारा पीशे जा के देख सकते हैं कि total आपकी sales कितनी होई है ठीक है उसके बाद जो है member attendance member attendance के अंदर क्योंके अभी हमारे पर device hooked नहीं है इस demo account के साथ क्योंकि इसमें जादा बहुत जादा data भी नहीं था तो अब जो भी आपका biometric या card लगा के आएगा वो information जब हम device से retrieve करेंगे यह automatically होगा हमारी application करेगी तो वो सारा आपका यहां पे listed होगा अच्छा जी आज कौन सा member है जो आया था gym के अंदर यह report यहां के future में चलके जब हम device वाले portion पे दुबारा आएंगे कि device के दाथ किस उस वक्त यह मैं आपको depth में रिपोर्ट भी दिखाऊंगा और किस तरह काम करती है यह चीज़ भी दिखाऊंगा उसके बाद हमारे पार default report आजाती है यह भी बहुत important report है यह आपको ऐसर में बताती है कि एक बंदा जो डिफॉल्टर है उसकी वज़ा से आपकी कितने पैसे इनिके फसे होंगा जो potentially आपको मिल सकते है अब for example यह एथन है एथन के total 14,000 रुपया pending है यह अगर यह आपके पास नहीं आ रहा तो आपने इनिके इसको attract नहीं किया आपने gym के अंदर यह उसको retain करके नहीं रख सके तो आपने इनिके 14,000 रुपया lose किया एक बंदे से इद अगर आप देखें यहां पर 7,000 है यहां कि दो मंद से नहीं आया तो आपका तकरीमन यह loss हुआ है 14 का एक किसम का पिर आप यहां से अगर आप फासम को reminder बहिना चाहते हैं वही जो पराना मैने आपको तरीका कार बताया था उसी तरीके से यह उसने चैट में गया वहां पर अपन किया हम continue to chat करते हैं तो हम उसको message भी सकते हैं तो यह सारी चीजे हैं जो आपको यहां से यहां से पावर देती है यहिए तो यहां से जाओ करेंगे तो यह मने दीख्टिवेट हो जेगा यह इस इन देफॉल्टर शोट नहीं होगा यह इनएक्टिवेट्स में चला जाएंगा तो आपकी रिपोर्ट्स में भी विजिबल नहीं होगा तो यह था यह भी डीफॉल्टर मेंग्मेंट जी का तो तो जो इस का पास्ट रेनिंग ता तु क्याstudy उसका बोख कर दो वोइinde का Tell Ooh । कि तो सुरी जो मेंबर्ट आ्रेंट के पास्ट तरियंग लेनिक के लिए यह पस्ट मध्य के सुसक कि अप यहां पर देख सकते ही अच्याँ एक ट्रेइनर के साथ यह था तो क्या उस टाइम पीरिड में जो उसका बुक टाइम था क्या वो यूजर उसके कस्टमर्स आए भी है या नहीं आए तो इस तरह की कीज़ है या Persim को कवर करती है, यह उसके जो उनसे क्लाइंट्स हैं उनकी कितनी अटाइंडनेस है वो यहां से आप देख सकते हैं क्या चल रहा है फूर यहांसे आप देख सकते हैं पर शवा नि Craft ऑन ला हैं render मैंबर र 醒स्तर कें दर जो भी आपके नए मंबर्स रिजिस्टर हुए हैं यहां पे सारे लिस्टेड हैं आपको बदा चल रहा है कि अच्छा रिजिस्ट्रेशन की माद में मुझे बीस जाजार प्या मिला है और बाग की जो नसी हैं क्या कहते हैं मंतली फीज के माद में 28,000 रिजिस्टर मुझे मिला है इसके थ्रूप तो यह न्यू मेंबर रिपोर्ट आपको बता चल रहा है कि यार इस टाइम पिरिएड में इस मन्त के अंदर मेरे चार नहे कस्टमर्स आए हैं मेरे पास अगर फार गेंपल मैं पीछे जाता हूं फस्ट अगस से मैं देखता हूं और मैं इसको सर्च करता हूं तो फस्ट अगस से लेके अब तक 8 मेंबर आ चुके हैं तो यह चल रहा है किज़ने नियूजर्स आरह हैां पंतरी बेशिस पें फिर यह ने यदियली क्लोजिंग रिपाट्ट Бियू को बताएगी एक दिन में जिस पॉइंट पे और आपने सर्च किया आज का दिन 4 टरीख चल रही है अब अब ये एंड द रहीं होई चार तरीख तो चार तरी हमें उस टाइम तक जब तक आपने यह सर्च किया तो अभी इतना टाइम हो रहा है 456 से अब तक 456 सक मेरी जो सेल हुई है टोटल यारा सेल्स हैं उसके अदर ये टोटल उनका ग्रेंड टोटल 85,000 बांग है तो ये भी एक बड़ी पावरफुल डेली क्लोजिंग रिपोर्ट फारजमपल एक दिन पहले जाते हैं हम चार है तीन तारीख में हम चले जाते हैं इसको हम सर्च करते हैं तो तीन तारीख में डेटा नहीं है ज़री बात जो आपका अपना जिम होगा तो इस पर आप डेली बेसिस कुछ ना कुछ आ रहा होगा तो वह आपकी इस तरह कोई न कोई रिपोर्ट नज़र आ रही होगी ठीक है फिर employee attendance है, employee attendance में वो लोग हैं जो आपकी users है, users को उन है, जो आपका gym का sweeper है, आपका जो आपका operator है, जो आपका trainer के इलावा जो आपके gym के, जिनको आप payroll पे हैं आपके, उन सारों की क्या वो कब आए थे, कब गई, ये employee attendance के अंदर आता है फिर check-in report है, ये भी device से related है, ये भी आगे जाके, जो employee attendance, trainer attendance, member attendance, ये सारी में वहाँ पर दुबार भी इस को रिए, हम recap करेंगे, वहाँ पर बताऊंगा, के actually इसमें data आता के इसमें, अब इस report के अंदर क्या होता है, daily check-in के अंदर के, कितनी दफ़ा, जब भी कोई बंदा card य वह entry यहाँ पर होगी, for example, यहाँ पर आप देख सके हैं कि कोई भी बंदा, कितनी दफ़ा जेम में उसने आके device पर finger-bint लगाया, यानि कितनी दफ़ा इंटर होगा है जेम के अंदर, अब ये report आपको किन-किन scenarios में आपको वह करेगी, help करेगी, for example, एक user है, वह जुन से है, उसका card है, और ये एक नमारे एक gym के साथ, real reality में ये चीज होई थी, कि वह card issue करते हैं अपने members को, और वह card आके device पर लगाते थे, और फिर जेम में इंटर होते हैं, तो वह क्या था कि वह card जो उसा था, वह एक मंदा, single membership थी, और वह card उसने multiple लोगों को दे के, यानि कि कोद आता था, दुपैर को कोई उसका दोस्ता आ गया, शाम को कोई उसका दोस्ता आ गया, रात को कोई उसका दोस्ता आ गया, तो वह card share करते थे, और वह entry करते थे, तो इस report की वज़ए से, हमारे client हैं, उन्होंने जब वही report देखी, उन्होंने देखा, यार ये बंदा, multiple times जिम में आ रहा है, तो इस report के जरीए उनको बना चलना है, चाहिए यार ये बंदा, तीन तीन, दो चार चार दखा दिन में आ रहा है, तो उन्होंने जब जा के उस time stamp के उपर सेस्टी टीवी को गएरा देखा, तो उनको बना चलना है, ये तो वह बंदा ही नहीं है, जो इ करते हुए आपके जिम की inefficiencies हैं या लूपोल्स हैं, उनको discover कर सकते हैं और उनको रोक सकते हैं, तो ये है total जो इस module के अंदर हम ने कवर किये, बाकी future में इसमें और भी reports हैड होंगी, और भी useful reports हैड होंगी, हमारी clients के feedback आता है, हम वह भी इंशालला इसके अंदर incorporate करेंगे जो आता है